आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं गोरे रंग पाने के लिए आपको अपने डाइट में क्या-क्या शामिल करना चाहिए। वैसे तो त्वचा का रंग भगवान की देन है, लेकिन कई बार चेहरे का कालापन या सांवलापन अनुवांशिक कारणों, बढ़ते प्रदूषण, मेलानिन के कम या ज़्यादा होने से बढ़ जाता है। ऐसे में अक्सर लोगों का सपना अपने रंग को गोरा करने का होता है। गोरा रंग होने के लिए ज़रूरी नहीं कि महंगी क्रीम या ट्रीटमेंट का ही प्रयोग किया जाए, बल्कि आप अपने खान पान में ऐसी बहुत सी चीज़ों को शामिल कर सकते हैं जिनमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन और मिनरल्स मौजूद हों। नियमित रूप से इनका सेवन करने से निश्चित रूप से आप अपनी त्वचा को कुछ शेड्स तक गोरा कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही खाद्य पदार्थों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें खाने से आपके शरीर में मेलानिन का उत्पादन कम होगा और त्वचा में ग्लो और फेयरनेस भी बढ़ेगा। पहला है डार्क चॉकलेट, दूसरा है सोयाबीन, तीसरा है आपको अपने डाइट में नींबू का रस जरूर शामिल करना है, चौथा है लाल और पीली रंग की सब्जियां अपने डाइट में शामिल करें, पांचवा है नारियल पानी पिएं, छठा है गाजर का सेवन करें, सातवां है पालक का सेवन करें, आठवां है स्ट्रॉबेरी खाएं और आप चुकंदर भी खा सकते हैं। पपीता का सेवन जरूर करें। अपने डाइट में अंडे को शामिल करना बिल्कुल भी ना भूलें। जितना हो सके पानी पिएं। आप लहसुन का सेवन भी जरूर करें। आपको कद्दू के बीज भी खाने हैं अगर आपको अपने रंग को फेयर करना है। गोरा रंग पाने के लिए आप मछलियों का सेवन करें। गोरे रंग की चाहत रखने वालों को संतरे का जूस भी पीना चाहिए और एवोकेडो भी खाना चाहिए। काली त्वचा को गोरा करने के लिए बादाम का सेवन जरूर करें और टमाटर का सेवन भी जरूर करें। मैंने इस वीडियो में 19 चीज़ें ऐसी बताई हैं आपको जिन्हें खाकर आप अपने रंग को गोरा कर सकते हैं। ऐसी ही शॉर्ट में वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।